Welcome to my channel. कैसे हो फ्रेंड्स? और ये व्लॉग बीस अक्टूबर का है, पूर्णिमा के दिन का। कुछ व्लॉग रह गया था क्योंकि बहुत ही लंबा वीडियो था, इसलिए मैंने पूरा नहीं डाला था। तो बस ये मैं जहाँ से आपने देखा तो उसके आगे का ही है। ये दूध गर्म कर रही हूँ मैं खीर बनाने के लिए। और ये काजू बादाम मैंने कट करके रख लिया है और उसमें मैंने चावल वावल डाल दिया है। और ये बस फिर ये ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाल दे रही हूँ ताकि वो धीरे धीरे पकते रहे। वो आज शरद पूर्णिमा है, कहते हैं खीर बना के चंद्रमा की रोशनी में रखना चाहिए तो वो प्रसाद के रूप में फिर खाना चाहिए अच्छा होता है।
S U N D E Y Sunday.
ये देखो,
M O N D E Y Monday. T H T E U E S D E Y Tuesday.
यहाँ पे देखो बेटी मेरी मस्ती कर रही है, टीवी देख रही है आराम से चेयर पे बैठ के। उसे जब ये थोड़ी छः सात महीने की, आठ महीने की थी तो ये गाना बहुत ही ज़्यादा सुनती थी। तो अभी भी उसको इस गाने में इंटरेस्ट है तो मज़े से सुन रही। अभी तो खैर कोई भी गाना सुनने में उसको बहुत इंटरेस्ट है, डांस करने लगती है। और लगभग खीर मेरा यहाँ रेडी हो गया है और मैं चीनी डाल रही हूँ। खीर बन जाएगा तो मैं कम से कम भोग लगा दूँगी चाँद को। और हस्बैंड अभी आए नहीं थे, वो ऑफिस में ही थे। उनको तो आने में नौ, सवा नौ, साढ़े नौ, कभी कभी दस भी बज जाता है। और ये खीर मेरा बन के रेडी हो गया है। अब मैं पहले मैं निकाल लेती हूँ, वरना बच्चों को खिलाना होगा तो जूठा हो जाएगा। तो बस निकाल के उनको थोड़ा मैं जल दे दूँगी, फिर ये खीर का भोग लगा दूँगी। और मुझे ऊपर जाना भी नहीं पड़ेगा कि चलो टेरेस पे जाना पड़े, मेरे गैलरी से ही दिखता है, विंडो से। पहले मैं जाके उनको जल चढ़ा देती हूँ। देखो मेरे बच्चे कैसे फैलाए रहते हैं, अगर मैं ध्यान ना दूँ, ये देखो चंद चाँद दिख रहा है, तो यहीं से मैं उनको अर्घ दे दूँगी। और बहुत ही अच्छा सामने, एग्जैक्ट सामने पूरब साइड में दिखता है। तो पूरा का पूरा चाँद निकल आया था, तो फिर मैंने उनको ये तुलसी का पौधा जो लगाया था उसमें मैंने पूजा भी किया था। तो बस अब मैं जा रही हूँ जल चढ़ाने के लिए। बच्चे तो बहुत ही आगे ही मेरे रहते हैं, मेरे से आगे तो मेरी बेटी ही रहती है। और यहाँ देखो किट्टू, हाँ वो भी हाथ जोड़ के प्रे कर रहा है, अब मेरे साथ पूजा करता है।
जल मैंने दे दिया, अब ये खीर का भोग लगाने जा रही हूँ। बेटी मेरे पीछे पीछे। यहाँ पे जो मेरे, में जो जो लोहा लगा हुआ है, बस वहीं पे मैं रख दूँगी। कहते हैं कि चंद्रमा की रोशनी जब खीर पे पड़ती है तो मतलब वो अच्छा होता है, पड़ना चाहिए। तो मैं ऐसे इसको खुले में नहीं रखूँगी, अभी तो खुले में दिख रहा है। इसको मैं जो कुछ भी कपड़े से या फिर मैंने तो चाय की छन्नी जो होती है उससे ही मैंने ढक कर के रख दिया था। और फिर मैं यहाँ आ गई, आटा मैंने गूँध लिया था। भोग लगाने के बाद फिर थोड़ा बहुत अपने बेटे को पढ़ाने लगी थी और सब्ज़ी भी मेरी रेडी है। सब्ज़ी का तो मैं नहीं बना पाई वीडियो, बेटे को पढ़ा रही थी, फ़ोन से ही पढ़ा रही थी, क्योंकि इसके फ़ोन में फ़ोन में होमवर्क आ जाता है तो लेके मुझे उसे पढ़ाना पड़ता है। तो यहाँ मैं पराठा बना रही थी क्योंकि पूड़ी तो बहुत ही ज़्यादा तेल तेल हो जाता है तो इसलिए पराठा ही बनाया। बस हस्बैंड के आने का ही वेट है, सोची कि बनाने लग जाती हूँ, टाइम भी हो रहा था, साढ़े नौ बज रहा था, उनका आने का टाइम हो भी गया था। तो बच्चे को भूख लगी थी तो मैं पहले ही बनाने लग गई। ऐसे तो हस्बैंड आते तो बनाती, तो दो तीन पराठा बना के दोनों को दे दिया। और सब्ज़ी भी मैंने पनीर की सब्ज़ी बनाई थी। और बेटी को देखो आ गई है किचन में पराठा लेने के लिए, वो कच्चा आटा ही ले रही है चढ़ के खाने के लिए। देखो उसने झाँक लिया, झाँक के उसका हाथ लग गया आटे में, आटा निकालेगी और खाने लगे। और किट्टू भी आ गया उसके पीछे, वो तो उसको चिढ़ाते ही रहता है हमेशा। तो बस पराठा जो बना के रखा था मैंने, इन लोगों को दे दूँगी खाने के लिए और खीर भी दे दूँगी, वैसे मुझे खिलाना पड़ेगा क्योंकि किट्टू भी मेरा नहीं खा पाता है खुद से, है इतना बड़ा लेकिन नहीं खाता है, खिलाना ही पड़ता है। किट्टू को भी, पीहू को भी, मेरे दोनों बच्चों को मुझे खिलाना पड़ता है। ऐसे किट्टू खाने लायक हो गया, उसे खुद खाना चाहिए, पर जैसे मैगी वगैरह हो गया वो सब खा लेता है। और ये पराठा भी ऐसे खा लेगा, आलू का पराठा हो गया, सादा पराठा हो गया, वो सब खा लेता है। पर ऐसे साथ में कहो खीर और पूड़ी खा ले, खीर और सब्जी सब्जी और पूड़ी, वो सब नहीं खा पाता है। तो मुझे थोड़ा टाइम देना पड़ता है और दो, दोनों के पीछे ही मेरा टाइम लग जाता है, एक को खिलाओ दूसरे को खिलाओ। और उसके पापा का मैं वेट कर रही थी, लगभग पौने दस हो गया था पर वो आए नहीं थे। मैंने सोचा बना लेती हूँ, बच्चे दोनों मेरे खा लेते हैं, उनसे तो छुट्टी मिल जाएगी, फिर हस्बैंड आएंगे तो फिर हम हमारा खाना बाकी ही था। आज का वीडियो यहीं तक का। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। Bye bye, good night, take care, sweet dream, bye.